Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra. पिछले कुछ दिन से आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि लिप्स के अराउंड या माउथ के अराउंड जो Pigmentation हो जाती है उसको दूर करने के लिए कोई मैं इफेक्टिव रेमेडी आपके साथ शेयर करूं। तो here I am with the video. बहुत बहुत इफेक्टिव रेमेडी है, घर पर आप आसानी से इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हो। सारे इंग्रेडिएंट्स नेचुरल हैं और सभी स्किन टाइप्स को सूट करती है, मेल फीमेल सभी इसे यूज़ कर सकते हैं। और लिप्स के अराउंड या आपके माउथ के अराउंड जो Pigmentation हो जाती है, जो डार्क हो जाता है कलर, उसको दूर करने के लिए काफ़ी काफ़ी अच्छी रेमेडी है। तो चलिए बताती हूँ ये रेमेडी क्या है, कैसे यूज़ करना है। लेकिन उससे पहले बता दूँ कि Pigmentation होती क्यों है लिप्स के अराउंड। वेल, अगर हार्मोनल इम्बैलेंस है उसकी वजह से माउथ के अराउंड Pigmentation हो जाती है। थायराइड में भी लोगों को अक्सर माउथ के अराउंड Pigmentation हो जाती है, या फिर सन एक्सपोजर से भी माउथ के अराउंड Pigmentation हो जाती है, पूरे लिप्स के चारों तरफ का एरिया काला पड़ जाता है। तो, तो चलिए बताती हूँ ये Pigmentation, ये माउथ के अराउंड कालापन आपने कैसे दूर करना है। इसके लिए दो चीज़ें आपको बताऊंगी। एक तो अपना क्लेंजिंग प्रोसेस आपने बदलना है। कोई फेस वॉश या साबुन जो भी आप यूज़ करते हो उसे तुरंत छोड़ दीजिए और उस फेस वॉश की जगह पर, उस फेस वॉश या साबुन की जगह पर आपने यूज़ करना है ये मुलेठी चूर्ण। मुलेठी को यष्टि मधु भी कहते हैं हिंदी में, लिकोरिश पाउडर कहते हैं इंग्लिश में, और किसी भी केमिस्ट से आपको आसानी से मिल जाता है। मुलेठी का उपयोग मोस्टली लोग खांसी जुकाम वगैरह में करते हैं, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि मुलेठी आपकी स्किन को ब्राइटन अप करती है और दाग धब्बों को हटाने में, Pigmentation को हटाने में बहुत अच्छी होती है। तो आप स्किन को क्लेंस कैसे करोगे ये देख लीजिए। आपने ये थोड़ा सा मुलेठी पाउडर लेना है, एक चम्मच के करीब मैंने इसमें ऐड किया है, और इसमें आपको ऐड करना है तकरीबन दो चम्मच के करीब दूध। अगर आप सांवले रंग को गोरा बनाना चाहते हो ना तो उसके लिए भी मुलेठी अच्छी है। अगर आप रोज़ इस मिक्सचर से फेस को वॉश करोगे तो आपकी स्किन का कलर भी फेयर होता जाएगा। ये लीजिए, ये मिक्सचर तैयार हो गया। इससे आपने अपने हाथ में लेना है थोड़ा सा, अपने फेस पर अप्लाई करना है इसको, और एक से दो मिनट के लिए मसाज करनी है। उसके बाद आपने पानी से फेस को धो लेना है। इसमें क्लेंजिंग प्रॉपर्टीज़ भी हैं, तो ऐसा नहीं है कि आपके फेस पर डस्ट एंड डर्ट रह जाएगा। बहुत अच्छे से क्लीन करती है ये आपके फेस को, साथ ही साथ ब्लेमिशेस को, Pigmentation को दूर करती है। जो सेकंड चीज़ आपने यूज़ करनी है वो है एक फेस मास्क, जिसे आपने अफेक्टेड एरिया पर लगाना है। और ये फेस मास्क बनाना बहुत सिंपल है, घर में ही इसके सारे इंग्रेडिएंट्स आपको मिल जाएंगे। रोज़ लगाना है ये फेस मास्क। दिन में दो बार मुलेठी और दूध से फेस को धोना है और फेस मास्क दिन में एक बार लगाना है। इस फेस मास्क का फर्स्ट इंग्रेडिएंट है आटा। आटा या तो आप गेहूं का ले लीजिए या फिर आप ओट्स ले सकते हो, जो अनसॉल्टेड ओट्स आते हैं क्वेकर के या सफोला के, वो ले सकते हो। तो यहाँ मैंने आटा लिया है क्योंकि आटा सबके पास इजीली सबके घर में होता है।
इसमें आपने मिलाना है एक चम्मच टमाटर का रस। टमाटर आपकी स्किन को टोन करता है, दाग धब्बे भी हटाता है। एंड देन आप ऐड कर दीजिए एक चम्मच के करीब शहद और इसमें आप ऐड कर दीजिए आधा नींबू। ये फेस पैक आप दो तीन दिन का बना के इकट्ठा रख सकते हो, फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो, रोज़ रोज़ नहीं बनाना पड़ेगा, लेकिन रोज़ लगाना ज़रूर है इसको। इसी तरीके से जो मुलेठी का फेस वॉश मैंने आपको बताया वो भी आप तीन चार दिन का फ्रिज में बना के रख सकते हो, रोज़ रोज़ मिक्स करने का झंझट नहीं रहेगा आपको। तो ये आपका फेस मास्क बन करके तैयार है। इसकी एक थिक लेयर अपने माउथ के अराउंड आपने लगा लेनी है और पंद्रह मिनट तक रखना है लगा करके। उसके बाद आपने ठंडे पानी से फेस को धो लेना है। बहुत ही अच्छे से वर्क करता है ये फेस मास्क और पंद्रह से बीस दिन में ही आपको बेहतरीन नतीजे मिलते हैं। आपकी Pigmentation जो सालों पुरानी है वो भी मतलब 50-60% चली जाती है पंद्रह से बीस दिन में। अगर आप मुलेठी का ये फेस क्लेंजर और ये मास्क यूज़ करते हो बहुत ही उम्दा नतीजे आपको मिलेंगे। तो यूज़ कीजिए इसको, ट्राई कीजिए एंड अपने रिजल्ट ज़रूर ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Please hit the like button and इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर, जहाँ भी आप लोगों के साथ कनेक्ट करते हैं। और मैं मिलूंगी आपसे एक अच्छे से हेल्थ टिप या किसी ब्यूटी वीडियो के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself.